इस वीडियो में आप बताने जा रहा हूं आज के समय में अपने आचार विचार खान पान विवाद का में हर आदमी किसी समस्या से प्रित है किसी रोक समस्या गिरे रहता है कोई धन से प्रसान है कोई स्वास्ते प्रसान है तो इन सभी समस्याओं का कैसे हम एक अच्छा उपाए निकालें कैसे हम व्यवस्था करें यह समस्या हमारे दूर हो जाएं और हमको सुख सांती और सम्रि सब्सक्राइब करें बगले घंटी प्रेश कर लें इससे आपको नई नीवाते समय से पताते हैं कि आप उनका लाब उठाते हैं अनधता क्याते हैं तो किसी ग्रह के किसी बिष्ट की की फूजा करने से हमको अशु फ político में कमी होने लगती है तो शाथियों जैसे कहते हैं कि जल है तो जीवन है जल कैसे होगा जब हमारे पर हर्याली रहेगी गिरनी रहेगी पेड़ पोधर रहेंगे तब जल होगा अनधा जहां से जहां पर पेड़ों पिटान ज्यादा हो गया वहां पर बर्सा कम होने लगती है और उस इलाके के लोग फशान लगत तो साथियों यदि आप चाहते हैं कि सम्रिधी हो धन-धन से सम्रितता पraपनों हो भीवन में धन का भाव ना हो यदि धन का भाव अब्स पास है तो उसको कैसे दूर किया जाए कैसे धनप्राप्ति किया जाए तो इसके लिए कच है चाहिए कि आप जो फलदार ब्षे होते हैं अम है अमरूद है अपीता है इंपक्टों को फलदार उसको को is 5-7 संख्या में नर्जण अस्थान पर फैरोपय करें सहरे किनारे कहीं ति खाली अस्थान हो वहां पर इसको रुपाई कर दें और प्रत्य दिन अथ्वा सब्ता हमें दो दिन कि आप उनमें जल का संचन सिंचन करें तो आपके जो आर्थिक समस्या हैं इन पेडों की सेवा करने से वह आर्थिक समस्या दूर हुन लगे और यदि आपके सामने कोई समस्या है कोई परशानी है आर्थिक स्वास की समस्या है समाजी समस्या है रोग परशान कर रहे हैं तो इनके लिए जो हमारे जो अनव बरस्पतिया होती है अनव जो पोधे होते हैं इमार्ती रकड़ी होती है जीसे की हाम है साकु है सागोन है पी यह जो पीपल, बर्गत, बेल, आउला, यह सब बनस्पतियां ऐसे पौदे होते हैं, यह देव ब्रिश्किन की संग्या की दियाती है, जैसे आपने देखा होगा कि बेल पती भगवान सीवजु के चढ़ाने पर परसंद होते हैं, आउले के नीचे भोगजन बनाया जाता है, इस साल में एक बार आमल की गासी काते हैं, उसके नीचे भोगजन बनाने से घ्रन करने से भगवान विष्णु परसंद होते हैं, चुक्चुकी हुआ है, भगवान विष्णु का ब्रिक्ष होता है, और यह जो पीपल है, इसमें सारे देवतां के बास बना जाता है, पत्त होता है, तो इन विष्णु की सेवा करने से आपको आपकी जो आर्थिक समच्या हैं, उन से आपको रुक्ति मिलेगी, आपकी समस्याओं का निदान होने लगेगा, तो आशा है कि आपको यह बात अच्छी लगए कि हमने पहली बार आपको इसकर हिजानकाई दिया है, तो स समस्याओं यदि मनें बताया कि आर्थिक समस्या हो फलदार विक्ष और अन समस्या हो स्वास की समस्याओं जैसे हमने बताया कि आम है, पाकड़ है, गूलर है, यह आपका बेल है, आउला है, इन पोदों के रूपन करें, और जैसे मनें पहले वीडियो में शुरु आपको जल से सिंचन करें, प्रतिजिन करें, अथवास अपता हमें दो जिन करें, तो आपकी समस्याओं से धीरे-धीरे यह सब सातियों यह कोई इंजक्षन नहीं है, यह जो मंत्र इतियाज जो उपाय किया जाते हैं, इनका धीर-धीर प्रभा होता है, आप चाहेंगे कि आज हमन मंत्तंत के जो प्रभाव होते हैं, जो बनस्कवतियों के माध्यम से कोई शुदाप्रात करना हम चाहते हैं, यह से मैंने एक बार वीडियो बताया था कि सनी दे अनुकूर करने के लिए कैसे की आजा, तो चालिस दिन के बाद आपके अंदर वो प्रभाव धीरे शुरू हो और लगभाव 120 दिन में मतब 34 का 120 मतब चार महिने में आपको पूर रूप से अभास हो जाएगा कि आपको समस्या दूर में लेगेंगे, तो आपको विश्वास बियागा कि हम इस यह काम कर रहे हैं, क्योंकि इसमें कोई आपको लगना नहीं है, सिर्थ थोड़ा सा जब पूधे का रूपन करें तो आप आर्थी कलाव चाहते हैं, तो लक्षटमी नरणा भ्यानवा ओम लख्ष्मी नरणा भ्यानवा, अम विष्टवौधिर नमां क्योंकि लक्षमी नरणा धियोध दिन्धन करािगे, और दो आपको प्राथी कराएगे है और इक इसमस् सब्सक्राइब कर लें आपने हैं वीडियो को सुरिशन तक देखा इसके लिए आको बहुत धन्यवाद मिलते अगले वीडियो में नए भी से पर तब तक नमस्कार वीडियो देखनी आको बहुत धन्यवाद